जमुना किचन में आपका स्वागत है। आज मैं कमल के जड़ की सब्ज़ी बना रही हूँ। इसको ऐसे काट लें, दो ही तरफ़ से मुँह को काट लेना ऐसे, फिर इसको ऐसे ऐसे कटिंग कर लें, ज़्यादा बारीक ना काटे। बहुत ही टेस्टी लगती है इनकी सब्ज़ी। ये मैंने पाव भर लाई हूँ और इसकी आज मैं सब्ज़ी बनाऊँगी। इसको गर्म पानी में उबालना पड़ेगा ताकि ये साफ़ हो जाए। पाव भर को ऐसे काट लेना पूरी को। ये काट ली है। गरम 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 पानी में धोनी है ना गुनगुना पानी में। अच्छी तरह रगड़ रगड़ के ऐसे दो हाथों से, ताकि इसका मिट्टी निकल जाए। अच्छी तरह धोवे। दो तीन बार धो लेनी चाहिए इन्हें। कितनी अच्छी साफ़ हो गई है। गर्म पानी में उबालनी है ना। अच्छी तरह धो ली है इसको। अब इसे गर्म पानी में डाल देती हूँ। ये कई सब्ज़ी है? ये बॉईल हो गई है ये। बहुत ही अच्छी बॉईल हो गई है। ये अलग अलग हो गई है। हटा दो। ये आधा चम्मच तेल ले लिया है। अब इसको गर्म होना दे। ये मसाला तैयार कर लिया इसमें। जीरा ले लिया है, एक प्याज काट लिया है, एक टमाटर काट ली है, चार हरी मिर्च काट ली है। अभी तेल गर्म होगा मैं।
आधी चम्मच मिर्ची ले ली है और ये आधा चम्मच ही धनिया पाउडर ले लिया है
एक चौथाई।
और एक चौथाई सौ चम्मच को हल्दी का ले लिया है। अभी इसको मैं थोड़ा पानी डाल देती हूँ इसमें। अभी तेल गर्म हो गया है।
है जाम हो गया। जाम हो गया।
ले। अब ये ब्राउन हो गया है। अब इस टाइम पर ये मसाला डाल रही हूँ मैं।
डालना है।
डालना है। थोड़ा पानी भी ऐड कर देती इसमें मसाले में।
मैंने बोलना पड़ेगा।
टमाटर डाल दिया। अब इसको थोड़ी देर पकने दूँ। कम कर देती गैस को। अभी ये मसाला पक गया है। अभी मैं इसको डाल रही हूँ। अभी इसमें मैं जोल डाल देती हूँ थोड़ा बहुत, ताकि ये ये उड़ जाए। ये सब्ज़ी बना रेडी हो गई है। और रेसिपी पसंद आए हो तो को कमेंट कमेंट बॉक्स में लाइक करना और सब्सक्राइब करना और बेल बटन को दबाना और थैंक यू.